दोस्तों तकरीबन हर घर में इलाइची का प्रयोग किसी ना किसी रूप में अवश्य किया जाता है कोई इसे एक मसाले की तरह इस्तेमाल करता है तो कोई चाय में इलाइची का प्रयोग करता है वहीं बहुत से लोग ऐसे हैं जो स्वात के रूप में और एक मौथ फ्रेशनर के रूप में इलाइची खाते हैं लेकिन इलाइची के गुण और परियोग सिर्फ यही खत्म नहीं होते बल्कि यहां से तो इलाइची की विशेशता शुरू होती है और अगर आप रात के समय इलाइची खाकर गरम पानी पीते हैं तब तो आपको इलाइची के असंखे लाब प्राप्त होते हैं तो आज हम लाइफ एक्स में जानेंगे की रात को इलाइची के उपर गरम पानी पीने से क्या होता है तो चले इसके बारे में जानते हैं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो कृपया आप इसे पहले सबस्क्राइब करें और चैनल पर अविलेबल बैल आइकन को इनेबल जुरूर करें ताकि आप हमारी लेटेस्ट वीडियो को सबसे वहले देख सकें तो चले दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कि रात को दो इलाइची खाकर उपर से गरम पानी पीने के बाद आपको ऐसे फाइदे मिलेंगे जिनें देखकर आप चौंग जाएंगे दोस्तों भारती रिसोईगरों में इलाइची की एक अलग ही जगह है इलाइची आईरन, वाइटमिन सी, नियासीन, रिबोफलेबिन, पोटैशियम, मगनीशियम, कैल्शियम, आधी का भरपूर स्तरोथ है इलाइची दो परकार की होती है एक छोटी इलाइची और एक बड़ी इलाइची बड़ी इलाइची जो कुछ खास व्यंजनों में इस्तेमाल की जाती है और छोटी इलाइची आम तोर पर खुश्बू और स्वात के लिए प्रयोग की जाती है दोस्तों इलाइची वाली चाय भी संसार भर में खूब पसंद की जाती है लेकिन शायद आप यह नहीं जानते हैं कि इलाइची एक आयरवेटिक ओशदी भी है जिससे हम श्रीर की कई बिमारियों से आसानी से चुटकारा पा सकते हैं तो चले जानते हैं कि अगर आप रात के समय इलाइची को खाते हैं और उपर से पानी का सेवन करते हैं तो उस से श्रीर को कौन-कौन से फाइदे मिलते हैं वजन करे कम दोस्तों वजन कम करना आज कल एक छोटी सी बात हो गई है जिसे भी देखो वो मुटापा कम करने में लगा है लेकिन मुटापा बहुत समय बाद जाता है वो भी जब आप कठिन मेनत करते हैं लेकिन आयरवेद के अनसार हम बिना ज़्यादा मेनत किये ही इलाइची की मदद से अपनी अतिरिक्त चर्बी कम कर सकते हैं अगर आप अपनी निकली तोंद कमर के आसपास जमा अतिरिक्त चर्बी बेडोल श्रीर और बढ़ते वजन से परिशान है तो आपको बता दें कि आप भी रात को सोने से पहले एक इलाइची खा कर उपर से गरम पानी ज़रूर पिए क्योंकि इलाइची में मुझूद पोटाशियम, मैगनेशियम, वाइटमिन B1, B6 और C अतिरिक्त चर्बी को पिगला देते हैं वहीं इसमें मुझूद फाइबर और केल्शियम आपके वजन को नियंतरित रखते हैं बालों का जड़ना रोके दोस्तों आज कल बदलते खानपान और लाइश्टैल के कारण बालों के जड़ने तूटने की समस्या तेजी से बढ़ती जा रही है वहीं कुछ मोसम और जग्या के बदलने के कारण भी इस समस्या का शिकार हो जाती है ऐसे में इलाइची आपके काफी काम आ सकती है दोस्तों एक इलाइची खाकर उसके उपर गरम पानी पीने से बालों के जड़ने की समस्या कम हो सकती है इस से आपके बालों की जड़नों को मजबूती मिलती है डेंडरफ दूर होता है और बालों का जड़ना भी बंद हो जाता है सास की दुरगंद दूर करे दोस्तों सास की दुरगंद को दूर करने में भी इलाइची काफी लाबदाइक होती है और आयरवेदिक होने की वज़े से इसका कोई नुकसान भी नहीं होता है अगर आपके मूँ से बदबू हमेशा आती है तो रात को गरम पानी के साथ इलाइची के सेवन से सास की दुरगंद की यह समच्या स्माप्त हो जाती है रक्त संचार को बहतर बनाए दोस्तों स्वस्थ श्रीर के लिए रक्त संचार का बहतर होना बहुत आवश्यक है क्योंकि खाने के सभी पोशक तत्व रक्त में मिलकर ही श्रीर के हर हिस्से तक पहुँचते हैं लेकिन अगर आपका रक्त संचार ही स्वस्थ नहीं है तो आपके श्रीर में पोशक तत्वों की कमी हो जाती है लेकिन अगर आप एक हिलाची के उपर एक गिलास करम पानी पी कर सोते हैं तो ये ना सिर्फ रक्त संचार को वेतर बनाता है बलकि रक्त को शुद भी करता है जिससे आपके चेरे पर निखार भी आता है शरीर की करे अंदर से सफाई दोस्तों शरीर के अंदर की सफाई भी उतनी ही जरूरी है जितनी की शरीर के बाहर की वैसे हम शरीर के बारी हिस्से की सफाई पर ज्यादा द्यान देते हैं और शरीर के अंदर की सफाई के बारे में कभी सोचते भी नहीं है लेकिन यह शरीर के लिए बहुत जरूरी होती है और इलाइची की मदद से हम अपने शरीर के अंदर की सफाई बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं इसके लिए आपको रात को चार इलाइची खाकर उपर से गरम पानी का सेवन करना है ऐसा करने से आपके शरीर के अंदर की सफाई सुबह मल द्वारा हो जाती है रक्त परभाव को नियंतरित करे दोस्तों इलाइची में ऐसे गुण भी है जो शरीर में रक्त के परभाव को नियंतरित रखते हैं इसलिए श्रीर में रक्त परभाव को ठीक रखने के लिए आयरवेद में राप को इलाइची खाकर उपर से गरम पानी का सेवन करने की बात की गई है दिमाग को तेज करे दिमाग की शक्ती बढ़ाने और यादाष्ट बढ़ाने में भी इलाइची बहुती लाबदाइक होती है इसके लिए आप किसी भी तरह से इलाइची का सेवन कर सकते हैं आप चाहे तो इलाइची ऐसे ही खा सकते हैं या फिर आप रात के समय इलाइची खाकर उपर से गरम पानी का सेवन भी कर सकते हैं अनिद्रा दूर करे दोस्तों आज के समय में हर व्यक्ति रात के समय भी गंटो फोन या लैपटोप में लगा रहता है जिसके कारण ये सब व्यक्ति अनिद्रा का शिकार हो जाते हैं और दीरे दीरे वाकी रोग भी आपको घेर लेते हैं ऐसे में भी इलाइची आपकी मदद कर सकती है इसलिए इस समस्या के दुरान आपको रात को सोने से पहले एक इलाइची और एक गिलास करम पानी का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि इलाइची में कुछ ऐसे तत्व पाई जाते हैं जो दिमाग को शाथ करते हैं जिससे अच्छी नीद आती है यही नहीं ये खराटे लेने की आदत को भी दूर करते हैं ताकि आप चैन की नीद ले सकें सर्दी खराश दूर करें दोस्तों सर्दी की वज़े से कई बार गले में बहुत दर्द होता है और अजीब सी खराश होती है इसे ठीक करने का सबसे आसान तरीका है इलाइची सुबह खाली पेट ये रात को सोने से पहले एक या दो इलाइची चबाए और उपर से गुनगुना पानी पी ले आपके गले को कुछी समय में आराम मिलेगा इलाइची गर्मी करती है जिसके सेवन से शरीर में गर्माहट पड़ती है और सर्दी खांसी से आराम मिलता है और साथ ही कप की भी परिशानी दूर हो जाती है बलड प्रेशर को भी कंट्रोल करती है दोस्तों इलाइची में बलड प्रेशर कंट्रोल करने की भी क्षमता होती है इसमें potassium fiber होता है जो blood pressure को control करता है इसलिए blood pressure के मुरीज को रोजाना खाने के बाद इलाईची का 7 जरूर करना चाहिए चुटकी में कबज दूर करे दोस्तों बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके शरीर की सफाई अच्छे से नहीं हो पाती है जिस वज़े से उन्हें कबज की समस्या हो जाती है यदि कबज का सही समय पर इलाज ना किया जाए तो ये गंबीर रूपदारन कर लेती है और साथ ही कई और रोगों को भी अमंतरित करती है तो हम आपको ये बताना चाहेंगे कि इलाजची आपकी कबज की समस्या में आपके लिए काफी लाबकारी साबित हो सकती है दोस्तों अगर आप रात के समय एक इलाजची खाकर एक गिलास करम पानी पीते हैं तो इससे आपकी पाचन क्रिया को मजबूती मिलती है आतों और किड्नी की सफाई होती है जिससे चुटकियों में पुरानी से भी पुरानी कबज की अकड़ तूट जाती है और कबज का सफाया होता है वीरे को करे गाड़ा दोस्तों इलाजची का सबसे मैत्वपून गुन यह है कि यह आपके वीरे को बढ़ाती है और इसे गाड़ा करती है अगर आपका वीरे पतला हो गया है शुकरानों में कमी आ गई है या आपकी इंदरी में डिलापन है तो इलाजची और गर्म पानी आपके लिए एक बरदान की तरह काम करते है जी हाँ इलाजची में कई ऐसे गुन होते है जो शुकरानों की संक्या को बढ़ा कर वीरे को बनाने में मदद करते है आपकी काम भावना को बढ़ा कर इंदरी में नई जान डालते है और नपुनसकता या अरूची जैसे रोगों से मुक्ती दिलाते है इसलिए अगर आप इन सभी समस्याओं से छुटकारा पाना चाहते है और अपने ववाहिक जीवन को खुशा रखना चाहते है तो राग को इलाजची खाकर उपर से गरम पानी पीना कभी न भूले इन सब के इलावा दोस्तों इलाजची का ये पर्योग स्वाससवंदी रोगों को दूर करने हड्यों को मजबूती परदान करने पाचन तंतर की शक्ती को बढ़ाने और मुत्रविकारों को दूर करने जैसे ना जाने कितने ही रोगों में लाबदाई होता है इसलिए आप भी आज से ही रात को सोने से पहले एक इलाइची खाकर उपर से एक गिलास करम पानी जरूर पीए और इससे होने वाले फाइदों का भरपूर लाब उठाए और इलाइची को सिर्फ एक मसाला समझने की बूल ना करें तो देखा दोस्तों ये चोटी सी इलाइची कितने काम की है इसलिए आप इसे कभी भी नजर अंदाज ना करें और अपनी रुटीन लाइव में और आहार में इलाइची को ज़रूर शामिल करें तो दोस्तों ये है हमारी आज की खास वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि रात में दो इलाइची खाकर उपर से गरम पानी पीने के बाद होंगे ऐसे चोकाने वाले फाइदे कि आपके होश उड़ जाएंगे इसलिए आप भी आज से ही इलाइची का गरम पानी के साथ सेवन करना शुरू कर दें उमीद है आपको मर ये जानकारी पसंद आई होगी दोस्तों आपको मर ये वीडियो कैसी लगी इसके बारे में अपनी राइज जरूर दें अगर आपको हमारी यह जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें क्योंकि दोस्तों आप लोगों का एक शेयर हमारे लिए बेहत माईने रखता है और आप लोगों का एक शेयर किसी की जिन्दगी भी समवार सकता है लाइक और कमेंट करके इस वीडियो के बारे में अपना फीड़बेक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सबस्क्राइब करना ना भूले कीप शेरिंग एंड कीप सिपोर्टिंग अस हम आपको जल्दी मिलेंगे एक और ने वीडियो के साथ थैक्स वर वाचिंग